उसे कोई सड़क छाप गुंडा मत समझ सिंघम। वो आग का तूफान है।
सिंघम लो आ गया बाजीराव सिंघम। रोहित शेट्टी की हिट कॉप फ्रेंचाइज की तीसरी किश्त सिंघम अगेन का ट्रेलर रिलीज हो गया है। फिल्म का ट्रेलर चार मिनट अट्ठावन सेकंड का है। ये अब तक का सबसे लंबा ट्रेलर है, लेकिन इसे देखते हुए आपको बोरियत नहीं महसूस होगी। आप सिंघम अगेन के ट्रेलर को देखते हुए कब पांच मिनट बिता देंगे पता नहीं चलेगा। रोहित शेट्टी ने इस बार सिंघम को रामायण से जोड़ा है। जिस तरह रामायण में रावण सीता जी को उठाकर ले जाता है, वैसा ही यहां बाजीराव सिंघम के साथ भी होता है। रामायण में सीता जी को ढूंढने के लिए जिस तरह हनुमान जी जटायु और सुग्रीव राम जी की मदद करते हैं, इसी को सिंघम अगेन में रोहित शेट्टी ने फिल्माया है। इसी कड़ी में फिल्म में सिम्बा और सूर्यवंशी के कैरेक्टर्स की एंट्री होती है। ट्रेलर से ही कहानी का पता चल गया है। इसमें ऐसा कुछ अप्रिडिक्टेबल लग भी नहीं रहा है। ये कहानी सबको पता है, लेकिन इस नॉर्मल चीज को रोहित का सिनेमैटिक ट्रीटमेंट अलग बनाता है। विलन के रोल में दो लोग हैं, पहला जैकी श्रॉफ और दूसरा अर्जुन कपूर। इन दोनों के ही कंधों पर पूरी फिल्म टिकी है, लेकिन इसमें सबसे ज्यादा कमजोर अर्जुन कपूर लग रहे हैं। उनकी थोड़ी ही झलक में यह समझ आता है कि वो इस पूरे मजे को किरकिरा कर सकते हैं। हालांकि इस पर अभी बहुत कुछ कहना जल्दबाजी होगी। हो सकता है फिल्म में कुछ सरप्राइज मिले। बहरहाल इस फिल्म की लंबी चौड़ी कास्ट के बीच तीन और चेहरे में भी नजर आए। इसमें रवि किशन, श्वेता तिवारी और दयानंद शेट्टी, तीनों को ट्रेलर में लो प्रोफाइल रखा गया है, लेकिन तीनों के रोल अहम समझ आते हैं। रोहित के डायरेक्शन में बनी फिल्मों की खासियत एक्शन और उनका म्यूजिक है, जो इस बार सिंघम अगेन में भी देखने को मिल रहा है। ट्रेलर में जिस हिसाब का एक्शन है, वैसा ही म्यूजिक भी सुनने को मिलता है। खैर, रोहित शेट्टी ने अपने ट्रेलर में सिंघम अगेन की पिक्चर साफ कर दी है। अब देखना यह है कि एक नवंबर को वो कैसा धमाका करने वाले हैं। ट्रेलर देख इतना तो पक्का है कि भूल भुलैया के मेकर्स के हाथ पांव फूल गए होंगे। उन्होंने अपने ट्रेलर की रिलीज डेट आगे बढ़ा ली। हो सकता है कि अब फिल्म की रिलीज भी आगे बढ़ा लें। वैसे ये तो वक्त ही बताएगा क्या होगा।